लगभग आठ लाख हो चुकी है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। स्कीम डबल हो गया, बहुत अच्छी बात है। लेकिन मतलब एवरेज रिटर्न देखा जाए सर तो लगभग दस परसेंट का। मैंने महंगाई को इंक्लूड नहीं किया है, इन्फ्लेशन रेट इंक्लूड नहीं, कहीं ना कहीं आपको नॉलेज नहीं है। वैसे भी पूरे इंडिया में केवल टेन परसेंट लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं। सोचो, अगर बात करूंगा आ, उस फंड के बारे में जिस फंड की कहानी ऐसी है तो बड़ा आपको मजा आने वाला है। देखो फंड का स्वागत है आपका, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग, क्या हाल समाचार है। देखो सात से आठ का टाइम मेरा होता है, लेकिन बेसिकली अभी शूट का टाइम, कभी-कभी शूट में भी व्यस्त रहते हैं तो कभी-कभी आपका कॉल भी रिसीव करना पड़ता है। थैंक यू सो मच आपके प्यार के लिए, लगातार विश्वास के लिए, ट्रस्ट के लिए। देखो बड़ा एक अच्छा सा डिस्कशन एक्चुअली मेरे पिताजी डिस्कशन कर रहे थे मुझसे कि बेटा आ, तुझे पता है कि दो हज़ार जब तेरह की बात थी, जब तुम्हारी जॉब चल रही थी, मैंने दो हज़ार बारह से जॉब स्टार्ट किया था, रिसेंटली अभी दो तीन महीने पहले मैंने छोड़ दिया। तो दो हज़ार बारह में तुम्हारी जॉब स्टार्ट हुई थी, दो हज़ार तेरह में हमने एक प्लॉट लिया था। कितने का लिया था प्लॉट बता रहा हूं कितने का लिया था। पिताजी ने चार लाख का प्लॉट लिया था। तो मेरा ऐसे डिस्कशन होने लगा कि सर पापा इसको अगर हम इसके जगह पे म्यूचुअल फंड वगैरह में इन्वेस्ट कर दिए होते तो क्या हो जाता। तो बोले क्या कितना फर्क पड़ता। फिर मैंने जब मैंने पूछा पापा इसे क्या रेट हो गया है अभी उस प्लॉट का, तो बोले बेटा डबल हो गया है प्राइस। वो एरिया ऐसी थी कि हमने चार लाख का खरीदा है और चार लाख का जो प्लॉट है ना सर, वो पापा जी हो पापा जी ने बोला कि बेटा वो डबल हो गया है। मैंने कहा वाह डबल हो गया, बहुत अच्छी बात है। अब ये बहुत लोगों के मन में क्वेश्चन रहता है कि हमने प्लॉट लिया फलानी फलानी जगह पे लिया, आज दस साल बाद उस प्लॉट की कीमत डबल हो गई है। देखो कुछ एक्सेप्शनल केसेस है कि अगर मान लो उधर से हाईवे निकल गया, कुछ और चीज बन रहा, सरकार की कुछ स्कीम हो गई, तो पता चलो वहां का रेट एक साल में डबल हो जाता है, करेक्ट। वो तो अलग फैक्टर है, वो एक्सेप्शनल केस है। लेकिन आपने कहीं फलाना जगह पे लिया और बहुत दिन तक वेट किए तो उस प्लॉट का प्राइस लगभग डबल हो गया। तो मैंने कहा खुश हुआ, बोलते हैं हाँ खुश है। मैंने कहा पापा जी अगर इसके जगह पे हम लोग कहीं म्यूचुअल फंड्स वगैरह में कहीं इन्वेस्ट कर दिए होते कोई भी स्कीम में, तो आज उस पैसे का प्राइस क्या हो सकता था। चलो देखते हैं वीडियो में, बड़ा इंटरेस्टिंग सा होने वाला है। देखो हमने लिया था दो हज़ार तेरह की कहानी मुझे मालूम है, छोटा सा प्लॉट था और अब भोपाल का एक एरिया है, काफी लोग जानते होंगे, उस तरफ का है रातीबड़, तो वहां अपन ने प्लॉट वगैरह कुछ जो भोपाल के उनको पता होगा इसके बारे में, तो वहां से लिया और आज की कीमत लगभग आठ लाख हो चुकी है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। स्कीम डबल हो गया, बहुत अच्छी बात है। लेकिन मतलब एवरेज रिटर्न देखा जाए सर तो लगभग दस परसेंट का।
मैंने महंगाई को इंक्लूड नहीं किया है, इन्फ्लेशन रेट इंक्लूड नहीं किया है, केवल रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट 10% का मिला, तो काफी लोग इसमें खुश रहते हैं। और आज मैं अगर चाहूं कि भाई साहब मुझे वो 10 लाख रुपए तुरंत चाहिए, सॉरी 8 लाख, 8 लाख रुपए तुरंत चाहिए, तुरंत क्या मिल सकता है? शायद मुश्किल होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि प्लॉट लेना, जमीन लेना गलत बात है, बिल्कुल अच्छी बात है, आप ले सकते हो। लेकिन कंडीशन ये है कि अगर इससे अच्छी जगह पे मौका मिलता है, इससे अच्छी जगह पे मौका मिलता है तो क्या हमें नहीं लेना चाहिए, उसके विषय में बात करते हैं। तो मैंने ऐसी बातों बातों में बोला कि पिताजी, पापा, अगर मैं इसके जगह पे एक ऐसे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर दिया होता ना, तो आज जो हमने पैसा लगाया था, कितना पैसा लगाया था हमने, जो 4 लाख रुपए लगाया था, आज उस पैसे की वैल्यू लगभग 29 लाख रुपए हो सकती थी। अब मैंने इसलिए बोला क्योंकि जो इस म्यूचुअल फंड की बात कर रहा हूं ना, ये म्यूचुअल फंड सर 1995 से चला आ रहा है। कब से चला आ रहा है? 1995 से ये म्यूचुअल फंड लगातार है और उन लोगों के मुंह पे लिटरली तमाचा है जो लोग ये कहते हैं म्यूचुअल फंड में लॉन्ग टर्म में इतना पैसा नहीं बनता या म्यूचुअल फंड में लॉन्ग टर्म में इतना रिटर्न नहीं बनता। तो साहब थोड़ा आंखें खोलो, थोड़ा देखो, क्योंकि अगर आप नहीं कर पा रहे हो मतलब कहीं ना कहीं अज्ञानता की कमी है भाई साहब, कहीं ना कहीं आपको नॉलेज नहीं। वैसे भी पूरे इंडिया में केवल 10% लोग म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं, सोचो तो नॉर्मल सी बात है, अगर आपको नहीं पता है तो नॉर्मल सी बात है, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं है। लेकिन एक ऐसा म्यूचुअल फंड, बिल्कुल मॉडरेट रिस्क वाला mutual fund, mid cap category का म्यूचुअल फंड सर आपको 29 लाख रुपए आपकी वैल्यू को बना देता। तो ये पावर होता है लमसम इन्वेस्टमेंट का। और ये पैसा, क्योंकि मैं अगर रिटर्न की बात करूं ना सर, 22.66% रिटर्न दिया है सिंस डेट ऑफ इंसेप्शन, मतलब जब से म्यूचुअल फंड आया है उन 29, 22% दिया है। आप लगातार उस लमसम करोगे उस फंड में, तो मैं आपको बताना चाहूंगा थोड़ा सा उस फंड के बारे में। और उस फंड के बारे में कहानी ऐसी है कि वो फंड का आप खुद सामने देखो, मैं ज्यादा नहीं बोलूंगा। आप मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दी है आपके लिए। अब देख सकते हो कि 4 लाख मैं इन्वेस्ट किया होता उस समय, 22% रिटर्न मिला है। 10 साल की कहानी, आज मेरे पैसे की वैल्यू लगभग 29 लाख हो गई होती। और अगर मैं यहां महंगाई को भूल जाता हूं, महंगाई को भूलना मतलब इंक्लूड करना, सॉरी, महंगाई को अगर इंक्लूड करते हैं अपन 6%, तो देख, देखा जाए तो लगभग कितना हो जाएगा, लगभग मान के चलो 10 लाख इस पे माइनस कर दो आप, 18 लाख रुपए। तो महंगाई को इंक्लूड करके आज इस पैसे की वैल्यू 18 लाख रुपए होती। अब सोचो, अगर काफी लोग ऐसे मन में आता है कि मेरे पास इतने लाख रुपए हैं, प्लॉट में मुझे खरीदना है, देखो खरीदो कोई बात नहीं है, लेकिन एक अपन कंपेयर कर रहे हैं यार, ये अपन नहीं बोल रहे हैं कि आप ना अभी जाके कोई इस प्लॉट को सेल करके म्यूचुअल फंड में पैसा डाल दो। बहुत जगह अलग-अलग केस होता है, कहीं-कहीं आपको ना, आ, कहीं कहीं आपको 12% का रिटर्न मिल जाता है, 13% का रिटर्न मिल जाता है। बस बात होती है लिक्विडिटी की, मतलब जब पैसे की आपको जरूरत है, अगर उस समय पैसे नहीं मिल पा रहे हैं तो क्या प्रॉब्लम हो जाती है। अब देखो, मैं अगर बात करूंगा, आ, उस फंड के बारे में जिस फंड की कहानी ऐसी है, तो बड़ा आपको मजा आने वाला है। देखो, फंड का नाम है Nippon India growth opportunity fund. Overall 19.15% मिला है। ये ग्राफ थोड़ा सा कम है, अगर आप ओवरऑल देखोगे 22.66% मिला है। आप मनी कंट्रोल वेबसाइट में चेक कर लेना, 22.66% मिला है। एंड इसका जो होल्डिंग देखो ना, पंचानवे कंपनी में पैसा ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 4 स्टार रेटिंग है, 100 रुपए से एसआईपी कर सकते हो इसमें। अच्छी बात है, वन टाइम भी कर सकते हो इसमें, वन टाइम भी कर सकते हो इसमें, मतलब आप इसमें लमसम भी कर सकते हो सर। अब लमसम की बात करें तो होल्डिंग अच्छी खासी होल्डिंग है, मतलब देखा जाए तो 98% आप इक्विटी में इन्वेस्ट कर रहे हो। एक्सपेंस रेशियो भी लगभग 0.83 है, ज़्यादा एक्सपेंस रेशियो नहीं है। फंड बहुत पुराना है। तो ये ऐसे फंड में देखो, जब आप लोग इन्वेस्ट करते हो ना, तो ऐसे फंड आपको बहुत मौका देते हैं कि आप महंगाई को बीट करो, आप चाहो तो लॉन्ग टर्म में पैसा बना सकते हो। एसआईपी का ही पावर इसमें बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल देखो क्या कहानी रहती है कि एक प्लॉट में इन्वेस्ट करना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म की बात करें, अगर आपके पास ऐसी फैसिलिटी है या ऐसा एक कह सकते हैं कि एक अलग, एक अलग एक है आप, आपके पास ऑप्शन है, जिसको मैं ऑप्शन बोलूंगा, ऑप्शन है कि जहां पास आप अगर इन्वेस्ट करते हो तो आपको रिटर्न अच्छा खासा मिल सकता है। तो मुझे लगता है प्लॉट वगैरह आपका मन हो तो बिल्कुल लेना चाहिए। डेफिनेटली पहला हमारा एसेट्स होता है, पहली इन्वेस्टमेंट लेनी चाहिए, जो रिसेंटली मैंने भी किया एक्चुअली। तो इसके बाद भी आपको म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट की ओर अग्रसित होना चाहिए। आप एसआईपी शुरू करो, लमसम चालू करो, इसका भी पावर अलग है सर। आपको मिनिमम 15% की बात मैं कहता हूं कि लॉन्ग टर्म में 15% म्यूचुअल फंड में अगर एक अच्छे फंड में इन्वेस्ट करते हो तो मिल ही जाता है। बहुत सारे ऑप्शन है। अब लैक ऑफ नॉलेज, हमारे पास नॉलेज नहीं है तो हम फंसे रहते हैं कि चीज में, फिर उसको चीज के लिए लोन लेते हैं, फिर उस लोन को चुकाने के लिए काफी समय लगता है और हम उतना कॉर्पस इकट्ठा नहीं कर पाते। इसीलिए ये जस्ट डिस्कशन हुआ, I thought कि ये चीज ना वीडियो में इंक्लूड किया जाए सो that आप लोग को थोड़ा सा इंटरेस्टिंग और रियलिस्टिक चीजें लगेंगी। तो दोनों का कंपेयर अलग-अलग है, दोनों का सिनेरियो अलग है, लेकिन ओवरऑल अगर एक्सेप्शनल केस की बात कर हटा ली जाए तो म्यूचुअल फंड ने अच्छा रिटर्न दिया है, जहां बिना रिस्क के लोगों ने बहुत अच्छा पैसा बनाया है, right. So this is for today's videos. बाकी नेक्स्ट जो वीडियो आने वाली है लगभग 8:30 तक आ जाएगी। आपके कमेंट्स में वीडियो बना रहा हूं तो भी वीडियो जरूर देखना, हो सकता है कि किसी का कमेंट का आंसर उसमें जरूर मिले और आपको सीखने को मिले। राइट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।